जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Aman Prayas GK GS में। तो जैसा कि दोस्तों आज है 12 सितंबर और 12 सितंबर को दोस्तों आपका RRC Group D का जो फ़र्स्ट शिफ्ट का आपका एग्जाम था आपका समाप्त हो गया है। तो उनमें पूछे गए जीके और साइंस और करंट अफेयर के सभी प्रश्नों को देखेंगे तो उसको उत्तर को मिलाने का प्रयास करेंगे कि आज किस लेवल के प्रश्न को आपको पूछे गए हैं। यह प्रश्न दोस्तों आपका सौ परसेंट रियल ऑथेंटिक प्रश्न है। इसी तरह से रियल ऑथेंटिक प्रश्नों का एनालिसिस पाने के लिए किसी भी एग्जाम का आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। और इस वीडियो का पीडीएफ दोस्तों आपको चाहिए तो पीडीएफ लिख के इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कीजिएगा। इसके अलावा TELEGRAM GROUP से भी आप जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह प्रश्न कैसा कैसा देखने को मिला था। तो पहला जो प्रश्न देखने को मिला था दोस्तों वो देखा गया था कि मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है किस वर्ष जर्मनी पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। तो दोस्तों बात करें मेंडलीफ की आवर्त सारणी में, तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में जर्मन पत्रिका में प्रकाशित हुआ है। तो आपका अठारह सौ बहत्तर ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा। वहीं बात बात करें खोज आवर्त सारणी की खोज कब किया था मेंडलीफ ने, तो ये दोस्तों आपका अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में खोज किया था और जर्मनी पत्रिका में आपका अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ है। तो आपका अठारह सौ बहत्तर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों आपका हीराकुंड बांध किस नदी पर है। आपका प्रश्न इतना इजी नहीं था, प्रश्न दोस्तों आपका घुमाया हुआ था, लेकिन हीराकुंड जो बांध है आपका उड़ीसा में महानदी के निर्मित एक बांध है जो कि सबलपुर से पंद्रह किलोमीटर दूर है। तो आपका महानदी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। शायद आपको नदी दिया गया था, उसमें पूछा गया था इस पर कौन सा बांध है, तो आपका शायद हीराकुंड बांध आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था दोस्तों आपका कि भारत में कितने स्तरीय पंचायत है। तो दोस्तों भारत में बात करें आपका तो भारत में तो आपका त्रिस्तरीय पंचायत है, तो तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष दो उन्नीस सौ तिरानवे में छिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ था। तो इस संविधान संशोधन को भी याद रखिएगा। त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात करें तो ग्राम पंचायत जो कि ग्राम स्तर पर होता है, इसके अलावा पंचायत समिति जो कि मध्यवर्ती स्तर पर, एक जिला परिषद आपका होता है जिला स्तर पर। तो ये तीन त्रिस्तरीय पंचायत संविधान में आपका दर्जा प्राप्त किए हुए हैं। इसके अलावा जो आपको एक प्रश्न पूछा जाता है हर बार कि इनमें से कौन सा त्रिस्तरीय पंचायत का भाग नहीं है, तो आपको ये तीनों ऑप्शन दे दिया जाता है। इसके अलावा एक तहसील दिया जाता है जो कि तहसील स्तर पर आपका जिला जो आपका त्रिस्तरीय पंचायत है वो आपका नहीं है, तो तहसील आप आएगा तो मारिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों आपका तंबाकू निषेध दिवस किस दिन मनाया जाता है। तो तंबाकू निषेध दिवस की बात करें तो ये दोस्तों आपका प्रत्येक साल 21 मई को मनाया जाता है विश्व तंबाकू निषेध दिवस। तो 21 मई आप याद रखिएगा, इस बार जो बुधवार को मनाया गया है आपका इकतीस मई को। अगला क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों कि अवतल दर्पण में फोकस धनात्मक होता है या ऋणात्मक होता है, आपका इस तरह का प्रश्न पूछा गया था। तो अवतल दर्पण की बात करें तो उसमें जो आपका फोकस होता है वो आपका धनात्मक होता है, तो धनात्मक आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसके अलावा दोस्तों पूछा गया था आपका कैल्शियम का परमाणु क्रमांक पूछा गया था। तो कैल्शियम के परमाणु क्रमांक की बात करें तो इसका परमाणु क्रमांक आपका बीस होता है, तो आपका बीस राइट जो भी ऑप्शन किए होंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों आपका डीके कर्व की पत्नी ने अठारह सौ छियानवे में महिला महिला विद्यालय की स्थापना किया था। डीके कर्व की पत्नी का नाम भी दिया गया था और अठारह सौ छियानवे दिया गया था कि महिला की महिला विद्यालय की स्थापना कहाँ किए थे। तो तो दोस्तों जो डीके कर्व हैं उनकी पत्नी का नाम और ईस्वी और महिला विद्यालय का स्थापना पूछा गया था, कहाँ किया गया था। आपका ऑप्शन दिया गया था मुंबई, पुणे, गुजरात, ये सब करके। तो इसका आंसर है जो कि मालूम नहीं है। तो अगर आपको मालूम होगा तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इसका क्वेश्चन क्या क्लियर आया था। इसके अलावा है दोस्तों आपका कि महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश, ये चार आपका राज्य दिया गया था। इनमें से पूछा गया था कि इनमें से कौन, इन राज्यों में कौन सी मिट्टी पाई जाती है। तो इनमें से दोस्तों आपका काली मिट्टी राइट आंसर हो जाएगा, जो मुख्यतः महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात और मध्य प्रदेश में पाया जाता है। और इस मिट्टी में मैग्नीशियम, चूना, लौह तत्व अथवा कार्बनिक पदार्थ की अधिकता होती है। तो महाराष्ट्र आपका, सॉरी, काली मिट्टी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों पूछा गया था आपका बलात् श्रम, बेगार तस्करी, मानव तस्करी, बलात् श्रम आपका किस अनुच्छेद में है। तो आपका आर्टिकल 23 राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 23 है वो मानव तस्करी, बेगार, बलात् श्रम और इसी प्रकार के अन्य बलात् श्रमों के प्रकारों पर प्रतिबंध लगाता है, जिससे देश के लाखों अल्प सुविधा प्राप्त और वंचित लोगों की रक्षा की जा सके। यह भारत अधिकार भारत के नागरिक और गैर नागरिक दोनों के लिए उपलब्ध है। तो आपका आर्टिकल 23 राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों आपका कि पाचन जो क्रिया है वो कहाँ से शुरू होता है। तो मनुष्यों में पाचन क्रिया की बात करें तो आपका मुख द्वार से आरंभ होती है, जहाँ पर आहार को चबाया जाता है। मुख द्वार में एक्जोनिक लार ग्रंथियों की तीन जोड़ियाँ पेरोटिड, सबमैंडिबुलर और अवजीवी द्वारा बड़ी मात्रा में एक से डेढ़ लीटर प्रतिदिन लार स्रावित की जाती है और उसे जीव की मदद से चबाए गए भोजन में मिलाया जाता है। तो आपका मुख द्वार आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों कि लघु उद्योग किस समिति के सिफारिश पर आपका लागू किया गया था। तो उन्नीस सौ संतानवे में दोस्तों आमिद हुसैन कमेटी की सिफारिश के आधार पर लघु उद्योग की जो सीमा है साठ लाख से बढ़ाकर तीन करोड़ रुपए या तीन सौ लाख रुपए कर दी गई थी। सहायक लघु सहायक उद्योगों की सीमा पचहत्तर लाख से रुपये बढ़ाकर तीन करोड़ रुपए कर दी गई थी। तो अगर आपके ऑप्शन में आबिद हुसैन कमेटी होगा तो बिल्कुल राइट आंसर होगा, अगर नहीं होगा तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास कीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था आपका कि आरबीआई के द्वारा 2010 में आंध्र प्रदेश में फाइनेंशियल कुछ आपका स्थाप वहाँ पर लगाया गया था, वो किस समिति के सिफारिश पर किया था, तो इसका भी आंसर दोस्तों आपका नहीं मिल पाया है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों जैन धर्म से रिलेटेड कि सबसे ज़्यादा जो जैन धर्म का विकास है वो किसके का किसके ने बढ़ाया था, तो इसका प्रश्न जो भी हो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा महावीर स्वामी, बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। महावीर स्वामी जी ने ही दोस्तों आपका जैन धर्म का विकास बढ़ाया था, जो कि दोस्तों लास्ट तीर्थंकर थे। अगला दोस्तों हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, तो हॉर्नबिल महोत्सव की बात करें तो ये दोस्तों आपका नागालैंड में मनाया जाता है, तो नागालैंड आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों कि जम्मू कश्मीर में आपका कोई एक फेस्टिवल मनाया जाता है या कोई मेला लगता है, उससे रिलेटेड आपका प्रश्न आया था। तो जम्मू में एक और कश्मीर में पाँच पाँच मंदिरों में दोस्तों खीर भवानी मेला का आयोजन होता है। तो खीर भवानी मेला अगर आया होगा तो आपका जम्मू कश्मीर राइट आंसर हो जाएगा। जम्मू के जानीपुर कश्मीर संभाग के गादरबल के तुलमुल्ला, कुलगाम के मंजगाम और देवसर अनंतनाग के लोगीपोरा और कुपवाड़ा के दोस्तों आपका टिक्कर में रागनी भगवती मंदिर में मेले का आयोजन किया जाता है। तो खीर भवानी जो मेला है आपका जम्मू कश्मीर में लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था आपका कि सोनू ए, सोनू सूद नहीं, यूएनडीपी से द्वारा मानवीय पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति का नाम दिया गया था। ये तो कंफर्म नहीं बता सकते हैं, लेकिन यूएनडीपी से सम्मानित कुछ व्यक्तियों का आपका प्रश्न पूछा गया था। तो हाल ही में दोस्तों आपका सोनू सूद को यूएनडीपी के द्वारा विशेष मानवीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो सोनू सूद आपका ऑप्शन में होगा तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये जो मानवीय पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति है एक बार पहले के भी शिफ्टों में आपका प्रश्न पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों आपका कि गर्भ में जो बच्चों का जो पोषण है वो कहाँ से प्राप्त होता है। तो दोस्तों गर्भ में जो बात करें तो जब भी आपने किसी नवजात को देखा होगा तो नाभि पर नाल देखी होगी। इस नाल को समान भाषा में गर्भ नाल कहा जाता है। ये वह महत्वपूर्ण अंग है जो गर्भाशय में विकसित होता है और इसी के जरिए गर्भ में पल रहे बच्चों को भोजन पहुंचता है। तो गर्भ नाल से दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में होगा तो। इसके अलावा दोस्तों एक और प्रश्न आपका आया था राष्ट्रगान से संबंधित कि राष्ट्रगान मौलिक कर्तव्य में कब जोड़ा गया या किस खंड में है। ये प्रश्न तो दोस्तों आपका क्लियर नहीं है, लेकिन आपका इस तरह का प्रश्न आपका आया था। इसके अलावा दोस्तों आपका एसीएल प्लस कॉपर का अभिक्रिया संबंधित प्रश्न आया था कि जब एसीएल और कॉपर को आपका कराएंगे रिएक्शन तो उसका उत्पाद क्या होगा। इसके बाद दोस्तों आपका एक और प्रश्न आया था कि 11 से 14 वर्ष के बच्चों को पढ़ने के लिए सरकार के द्वारा कौन सा अभियान को लॉन्च किया गया है। तो शायद में आपका यूरी अभियान, यूरी अभियान था, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपका आया था कि एचआईवी किसके संपर्क में आने से नहीं होता है। तो इसका दोस्तों अगर ऑप्शन मिलेगा तभी इसका आंसर मिल पाएगा, अन्यथा आपको मालूम होगा तो आप कमेंट सेक्शन में बताने का प्रयास कीजिएगा। तो दोस्तों इतना ही प्रश्न आज के फर्स्ट शिफ्ट के बच्चों के माध्यम से प्राप्त हुए हैं, जो कि दोस्तों आपका सौ परसेंट रियल एंड ऑथेंटिक प्रश्न है। इसके अलावा कोई भी प्रश्न छूट गए होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, उसको पीडीएफ में शामिल कर देंगे। पीडीएफ दोस्तों आपका टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करने से प्राप्त होगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा RRC Group D से जुड़े हर अपडेट के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।